आज मैं इस वीडियो में कुछ उप्योगी मुद्राएं लेकर आए हैं, बिदी और फायदे भी आपको सिखाएंगे। सिर्दासन में या पदमासन या फिस सुखासन में आप बेह जाएंगे। तो यह देखो, पिछले वीडियो में मैंने सिद्दासन, सुखासन और पदमासन सिखाया है। अब ही हम सुखासन में बैठे हुए हैं। सुखासन में सीरे बिलकुल इस तरह से बैठे गई। कमर सीधी, गर्दन सीधी इस तरह से आम लंबा थोड़ा सा सुखास लिया ऐसे उंकार का गुण्यन एक दो बार पाच बार आप ज़रूर कीजिए। कोई भी आसन प्राड़यम सी प्हाले है। क्यूंकि इस से मन की शांति और च्छत ब्रत्ति एक आगर होती है। लंबा सास लेंगे। हम ओओ स् ओर लड़ोओं ओक जाओ एल स्वार्ण वह आप पहली मुद्रा आपको सिखा रहे हैं ग्यान मुद्रा तो ग्यान मुद्रा में क्या करेंगे खुले हाथ पहली अंगूठे से इस परस करवाएंगी तीन बागी तीन अंगली सीधी इस तरह से आप यह ग्यान मुद्रा बन चुकी है घुटने पर इस तरह से रख सकते हाथ सुखा समन बैड़के अब इससे होने वाले लाव मानसिक रोग ठीक होते हैं इसे अनिद्रा जिसको नीद ना आने की बीमारी है तो नीद भी इनसे नीद अच्छी आने लगती है अती निद्रा जिसको अधिक निद्रा आती है तो इस मुद्रा से कंट्रोल होती है जिसकी याद सक्ति कमजोर है तो यह ज्यान मुद्रा करने से याद सक्ति भी बढ़ती है जिसका क्रोधी सुभाव है क्रोध अधिक आता है बाद बाद में छुट छुटी बातों में क्रोध आता है तो यह ज्यान मुद्रा बनाने से उसको लाब मिलता है ये मुद्रा करने से विद्यार्थियों का पढ़ाई में खुब मन लगता है पूजा पार ध्यान भजन में भी बहुत लाब दायक है ये मुद्रा ग्यान मुद्रा अब आपको दूसरी मुद्रा सिखाते हैं प्राण मुद्रा अनामिका और करिष्टे ये दोना उंगलियों को इस तरह से मिला लिया बाकी जो अगुठे से इस पर्स करवाए इस तरह से बाकी जो दो उंगली विल्कुल सीदी ये प्राण मुद्रा बन गई इससे होने वाले लाव आखों की रोश्णी बढ़ती है चस्मे के नम्मर घटने लगते दीरे दीरे आखों के लिए ये बहुत फाइड़े बन है प्राण मंद्रा आखों की रोश्णी बढ़ाने के लिए और भी आख कर सकते हो सुवह प्राता काल उठने के बाद मुमें पानी भरें और आखों में इस तरह से छीटे मारा तो इससे भी आखों की रोश्णी बढ़ती है नहाते समय अंगुठों में नहाने से पांच मिनट पहले दोनों प्यार के अंगुठों में सरसों का तेल लगाने से रोण नेमत लगाओगे तो आखों की रोश्णी बढ़ती है छे महीने लगातार आपने किया यह प्रियोग तो आखों का चसमा भी उतर जाता है और बढ़ाबे तक आपकी द्रश्टी अच्छी बनी रहती है रात को सोते समय मिस्री और सौंप चबाचबा के एक चमज खाए इससे भी आपकों की रोश्णी बढ़ती है चलो आप बहुर भी है अगली वीडियो में आपको बताएंगे और में आपकों की बताव है